जाहें दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, मैं हूँ आपका दोस्त मनीश और आप देखराएं अपना ही चानल मनीश टेकनिकल और आज इस वीडियो में हों अपना टेस्ट करेंगे Rapid Antigen Test और इसे हमने परचेश किया है जो टेस्ट किट है इसे हमने परचेश किया है फ्लिप काट से ये दो पीस हमने पर्चेश किया है क्योंकि आपको ये दो पीस लेना ही पड़ेगा और इसकी प्राइस है धाई सो रुपे और इसे माई लब के द्वारा बनाया गया है लेकिन फिर भी जैसा सिचुएशन उसमें 200 रुपे में ये भी अभी मिल जाये तो काफी अच्छा और ओनलाइन घर बेटे हमें ये मिल जा रहा है और जो भी हमें टेस्ट करमाना है तो इसके लिए हमें बाहर जाना नहीं पड़ेगा हम खुद से अपना टेस्ट कर पाएंगे तो चले इस वीडियो में मैं अपना खुद का टेस्ट भी करूँगा और इसे कैसे यूज करना है इसके लिए का अप्लिकेशन भी डाउनलूड करना है तो सारा कुछ प्रोसेस करेंगे और अपना टेस्ट करके भी बताएंगे आपको मैं पोजेटिव आता हूँ या काम दिया है कोवी सेल्फ कोवीड 19 रैपिट एंटिजन टेस्ट सेल्फ टेस्ट किट और इसे इस्तमाल करने के लिए हमें गूगल प्ले से या एप स्टोर से जो एपल का एप स्टोर होता है वहां से इसका अप्लिकेशन हमें डाउनलोड करना पड़ेगा वहीं से आपका यह जो टेस्ट का रिपोर्ट होता वो जनेरेट हो पाएगा टेस्ट करने के बाद और अभी जब मैंने गूगल प्ले स्टोर पर इसे सर्च किया तो वहां पर हमें यह नहीं मिला माई लैब कोवी सेल्फ आप तो इसकी वेब साइट से जाके आप वहां से डाउनलोड कर सक सकते हैं 500 रुपए मैं आपको फ्लिप काट का भी बिल दिखा देता हूं तो यहां पर हमें 500 रुपए लग गया है क्योंकि जो यह टेस्ट किट है यह दो के साथ ही आता है एक आपको नहीं मिलेगा दो आपको पर्चिस करना ही पड़ेगा तो यह 500 रुपए आपको खर्च करने पड़ेंगे पैकेट में हमें क्या-क्या मिलेगा तो यहां पर आप दे सकते हैं प्रिफिल्ड एस्ट्रैक्शन ट्यूब टेस्ट कार्ड जो होता है किट है और इंस्ट्रक्शन फोर यूज इंस्ट्रक्शन मैनुवल मिल जाएगा और इस्ट लाइन नसल स्वैब मिल सनेटाइज कर लिया है तो अब इस पैकेट को ओपेंड करते हैं और यहां पर एक कट का निसान दिया हुआ है तो यहां से अब हमें इसे ओपेंड कर लेना है और इस पैकेट में हमें मिल जाता है एक टेस्ट कार्ड एक नोजल स्वैब और एक एक स्ट्रैक्शन ट्यूब और एक disposal bag और एक user manual तो इस test card को मैं भी open कर देता हूँ और जिस सता पर हमें रखना उसे मैंने पहले ही आपको बताया है वहाँ पर इसे हमें sanitize कर लेना है तो यह test card है आप देख सकते हैं अधिक से मैं आपको दिखाता हूँ COVID-19 antigen test और यहाँ पर एक barcode भी लगा हुआ है तो उस application को जब हम install करेंगे इसके application को तो वहाँ पर इसे हम scan करेंगे तो सारा कुछ हमने इसे open कर लिया है यहाँ पर टेस्ट करने से पहले हमें my lab जो को भी self application है तो यहाँ पर अपना account बना लेना है तो मैंने सारा अपना account यहाँ पर्सनल डिटेट वेगर सब्मिट कर दिया है और यहाँ पर वीडियो भी मिल जाएगी इसे कैसे use करना है तो मैं आपको तो बता ही रहा हूँ यहाँ और यहाँ निव टेस्ट में हम जाएंगे और यहाँ पे self test का जो option है या relative किसी दूसरे का करना है तो वह भी option है तो हम यहाँ अपना self test कर रहा है तो जो भी यहाँ पर हमें instruction मिलेगा वह हमें follow करते जाना है और जो भी यहाँ पर permission मांगा जारा सब हमें यहाँ पर submit कर देना है medical history है या covid vaccine आपने ले लिया तो हमने दोनों तो टीका ले लिया है तो जो भी डीटेल है यहाँ पर आपको submit करके और scan QR code जो है जो यहाँ पर हमें यह test kit मिला है तो इसे हमें scan करना है और हमारा report यहाँ से ready हो जाएगा चलिए स सबसे पहले हम अपने यहाँ पर test करते हैं उसके बाद इस application में जाके सारा detail अपना submit करेंगे तो यहाँ पर हमें जो यह extraction tube है एक हाथ में इसे ले लेना है और यह जो nozzle swab है तो इसका जो एक plastic का सीरा है तो मैं आपको नज़िक करके दिखाता हूँ इसका जो एक plastic का सीरा उप अपर की तरफ से वहां से cut कर लिया है मैंने और उसे ही साब्धानिक पूर्वक हमें निकालना है और अपने दोनों नाकों में पांच मांच बार घूमाना है जिसमें अच्छी तरह से जो हमारा swab है वो collect हो जाए तो चलिए मैं आपको process करके दिखाता हूँ यहाँ पर नाक क दोनों hole में हमें 5-5 बार इसे घूमा लेना है और इसे काफी साब्धानी पूर्वक जो extraction ट्यूब है इसको open कर लेते हैं और इसके अंदर हमें इसे पूरा दुबा देना है और यह ध्यान रखना है यह जो extraction ट्यूब है तो यहाँ पे हमें नीचे वाले portion में इसे काफी दरीके से इसे इस में 10 बार करीब इसे हम घुमाएंगे इसे जो भी स्वाय वह हमारा यहाँ पे कलट हो जाए तो इस प्रक्रिया को काफी सफ्धाद धानी से हमें करना है यहां पे गट संदिया हुए उससे यहां से तोड़ देना है और यह काफी असानी से टूट जाता है यहां पर cut दिया हुए तो इसे हमने काफी असानी से तोड़ दिया है और इसके cap को फिर हमें जो इसके साथ हमें जो cap मिला इसके हमें लगा देना है और चलिए इसे अब हम test kit में रखते हैं और देखते हैं हमारा क्या report आता है negative या positive आता है तो इस extraction tube में जो हमने अपना स्वय भी कठा किया है उसकी दो बुंदे इस test kit में हम रखेंगे और हमारा test होना शुरू हो जाएगा तो चलिए दो बड़ी बुंदे हमें इसमें रख देना है तो यहां पर हम दो बुंदे हमने रख दिया है और यह हमारा आप देख सकते हैं test होना शुरू हो चुका है और यह करीब 15 मिनिट का maximum समय लेता है और 15 मिनिट से अगर ज्यादा हो जाता है तो वो test मानने नहीं होता है तो यहां पर हमारा test complete हो चुका है और हम negative आज चुके हैं तो काफी आसान है इस तरीके से आप अपनी जो antigen jarch है rapid antigen test काफी आसानी से घर पे कर सकते हैं तो जो हमारा यहां पर dinheiro आ चुके है तो इसके data को हमें यहां पर mylab application में upload कर देना है तो यहां पर सारा कुछ हमारा process हो चुका है मैं upload करके आपको बताता हूं तो यहां new test में जाएंगे और यहां पर self test में चले जाएंगे और जो भी instruction यहां पर मांग रहा है उसे हमें यहां पर enter कर देना है सारा detail हमने यहां पर इंटर कर दिया है तो चली scan qr code और यहां पर जो हमारा यह जो test kit है तो इसको scan कर लेते हैं तो इसने सफलता प्रूवकी से scan कर लिया है और यहां पर आप देख सकते हैं your cassette id is तो kovi self जो इसका id उसने भी से detect कर लिया है option को और यहां पर proceed करते हैं टाइमर में चला गया है और यह करी 15 मिनट बाद यहां पर result so कर देगा तो हम इस process को होने देते हैं और final जो हमारा result आएगा तो वह भी मैं आपको यहां पर दिखाऊंगा फोरा सा doubt हो रहा है आप यहां पर देख सकते हैं जो दो line है यहां पर दोनुव लाइन हमें दीख रही है तो देखते हैं वो जो हमने scan किया है तो उसमें क्या result देता है लेकिन जब अगर यह दो line दीखती है तो आप positive हो जाते हैं लेकिन ऐसा मुझे ऐसा कुछ लक्षन है नहीं जो मुझे ऐसा लगे और मैं ऐसे किसी के संपर्क में भी नहीं आया हूँ तो शुरू में तो इसने एक ही line दिखाया था लेकिन जब थोड़ा सा time हुआ तीन चार मिनिट के बाद तो इसने दो line दिखा दिया है तो चली अब हम test kit में भी wait कर लेते हैं यहा दो line आ गई है तो अगर यह दो line आ जाती है तो आप positive हो जाते हैं और हमारा यहां पर रिपोर्ट भी देख सकते हैं मैं आपको अपना रिपोर्ट दिखाता हूं यहां पर यह डाउनलोड हो चुका है जून 11 2021 नो बज के दो मिनट पर और यहां पर आप देख सकते हैं antigen positive जो भी प्रोटोकॉल है और जो भी guideline है तो उसे हमें follow करना है मैं उसको follow करूँगा और सारा यह जो हमारा test kit है सब को इसमें हमें सारा गाइडलाइन फॉलो करना है तो काफी यूजफूल किट है आप भी इसे यूज़ कर सकते हैं और ऐसा कोई सिम्टम मुझे नहीं है लेकिन पोजेटीव रिपोर्ट आ गया है तो हमें इसे माल लेना है जो आप पोजेटीव है तो सब कुछ यहाँ से हम इसे अच्छे से डिस्पोज कर देंगे डिस्पोजल बैग में चलिए अभी सबको हम डिस्पोज करते हैं और यह वीडियो यहीं और पोजेटीव आ गया है तो जल्दी से हम निगेटिव हो जाएंगे और एक हमारे पास दूसरा भी किट है तो कोशिस करेंगे उससे भी कुछ दिनों के बाद टेस्ट करेंगे और देखेंगे फिर हमारा क्या रिपोर्ट आता है तो कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइए और जल्दी से हम निगेटिव हो जाते हैं पोजेटिव से और मिलते है फिर ऐसे हैं कोई नए वीडियो में जय हिंद बंदे मात्रम